हेलो दोस्तों, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने channel Indian Institute of Stock Market में। आज की जो वीडियो है वो हमारा फोर्थ पार्ट है ऑप्शंस trading को रिलेटेड। अब इसमें आपने ध्यान दे लिया होगा, आपने क्या क्या सीख लिया है कि ऑप्शंस के टाइम वैल्यू, इंट्रिंसिक वैल्यू क्या होती है, option चेन क्या होता है, इसके बाद थीटा और डेल्टा क्या होता है। पर अब जो आज मैं बात करने वाला हूं, आज मैं उसी मुद्दे की बात करने वाला हूं कि क्या पांच हजार से एक लाख बनते हैं। सबसे पहली चीज अपन बात करेंगे एक इफेक्ट की। आपको पीछे के इफेक्ट दिखाई दे रहा होगा, dunning kruger effect. ये इफेक्ट क्या होता है, तो अपन सीधा चलते हैं मुद्दे पर। ये आपको बताता है कि आप कितने स्टूपिड हो, आप कितने बेवकूफ हो, आप कितने गधे हो। क्या होता है जब भी हम कोई ऐसा नया काम करने जाते हैं ना, जब मैं पहली बार बाइक चलाने गया था तो मैंने सोचा था अरे ऐसे मोड़ दूंगा, एक एक टांग पे ऐसे गाड़ी पूरी मोड़ सकता हूँ, ये सिनेरियो आता है। जब मैं पहली बार साइकिल चलाने गया था तो मुझे लगा था कि दस दिन के अंदर में मैं साइकिल को एक पहिए पे चला लूंगा। तो इस हिसाब से जब हमारे दिमाग में थॉट आते हैं वही dunning kruger effect के कारण होते हैं। तो ये इन्वेस्टमेंट के साइकोलॉजी में सबसे शानदार तरीके से वर्क करता है। अब क्या होता है, जितने भी नए लोग ऑप्शंस trading में उतरते हैं, इन्वेस्टिंग में उतरते हैं, उनको लगता है अरे ये तो बच्चों का खेल है, पांच हजार से एक लाख तो यूं बन जाते हैं। अब लोगों को कोई बताए कि भाई अगर पांच हजार से एक लाख बन जाते तो लोग बाग पागल है जो फिर नौकरी कर रहे हैं।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
तो उस चीज को ध्यान में रखते हुए मैं आपको सबसे पहले इसका एक ग्राफ बताता हूं कि option ट्रेडर क्या गलती करता है, जितने भी लोग इन्वेस्टमेंट में आते हैं वो क्या गलती करते हैं और हमें वो क्या नहीं दोहरानी है। क्योंकि मैं आपको ऑप्शंस की सीरीज पढ़ा रहा हूं तो मैं चाहता हूं कि आप ये वाली चीज समझो कि दस दिन के अंदर में जब आप trading करोगे ना, आपको एक चीज लगेगी, यार मैंने बीस हजार रुपये लगाए, पांच हजार रुपये कमा लिए, क्या बात है, दो लाख रुपए लगा के पचास हजार कमा दूंगा, बीस लाख लगा के पांच लाख कमा दूंगा, दो करोड़ लगा करके तो मैं तो फिर कैलकुलेशन एक्सेल शीट भी फेल कर देते हैं। और ये मैं बता रहा हूँ शुरू के दस दिन, बीस दिन और पचास दिन लगा trading करने के बाद इक्यावनवें दिन से ऐसा लगता है कि अरे भाई ये कहाँ आ गया मैं, मेरे को तो समझ में ही नहीं आ रहा है, मेरे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है, मेरे स्टॉप लॉस से क्यों स्ट्राइक हो रहा है। तो आप समझो कि आप कहां पर रहते हो, पचास दिन तक आप कहां रहते हो। ये आपकी शुरुआत होती है किसी भी नई चीज को जब हम देखते हैं, किसी भी नई चीज को जब हम देखते हैं हमें ऐसा लगता है मुझसे अच्छा ये कोई नहीं कर सकता। और मैं बात कर रहा हूं यहां से शुरू होती है आपकी इक्यानवे दिन। अभी इसके आगे की प्रोसेस बाकी है, अभी इसके आगे की प्रोसेस बाकी है। ये आप यहाँ पे होते हो सबसे बड़े बेवकूफ जिसे कहते हैं, और ये सबके साथ होता है। जो कोई भी नई चीज, सिर्फ trading से रिलेटेड बात नहीं कर रहा हूं मैं, ये एक साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट है। जब हम किसी भी चीज के बारे में बात करते हैं, चाहे वो नए बिजनेस से रिलेटेड हो, चाहे वो पढ़ाई करने से रिलेटेड हो, चाहे वो किसी कंपटीशन की एग्जाम की तैयारी करने से रिलेटेड हो, कि आपको लगता है कि यार कोई X Y Z exam S S C बहुत आसानी से निकाली जा सकती है, पर जब हम पढ़ने बैठते हैं बीस दिन में पता चलता है कि अरे भैया ये इतना आसान भी नहीं है। जब हम आई I T JEE की तैयारी करने के बारे में टेंथ क्लास में विचार करते हैं कि जेईई मुझे निकालनी है, तो लगता है क्या अरे रोज पढ़ूंगा, चार घंटे रोज पढ़ूंगा, निकाल दूंगा। जब इलेवंथ और ट्वेल्थ उसे पढ़ते हैं, मेंस का पेपर देते हैं, तब पता चलता है। मेरा खुद प्रैक्टिकल अजम्पशन है, मैंने ट्राई किया है, मैंने पेपर दिया है, मेंस दिया है, इसलिए मैं आपको बता पा रहा हूँ। आईआईटी एडवांस दिया है, इसलिए मैं आपको बता पा रहा हूँ। तो उसी हिसाब से जब हम option trading करने उतरते हैं, ये हमारा पीक होता है कितने दिन में, तीस से पचास दिन। हमें ऐसा लगेगा कि हमसे बेहतर कोई है ही नहीं, यहीं पर ही पांच हजार से एक लाख बनता है। और मैं फिर वही बोलूंगा कि आप यही अपने आप को ओवर एस्टिमेट करते हो। आपको ओवर एस्टिमेट नहीं करना है, आपको अपने आप को प्रूफ करना है, फिर ये ग्राफ अचीव करना है। इक्यावनवें दिन के बाद जैसे ही इक्यावन डे शुरू होता है, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ना शुरू होता है। क्यों? क्योंकि हमने जो सीखा था अभी तक, सीखा कम था। जब हमने कम सीखा होता है ना, तभी हमें सबसे ज्यादा लगता है कि अरे ये चीज बहुत आसान है। जब हमने चीजों को पूरा सीख लिया होता है, आपको वैसे ही पता चलता है कि नहीं, जितना आसान था उतना आसान नहीं है, ये तो कठिन है, और पढ़ना पड़ेगा, डेल्टा पढ़ना पड़ेगा, थीटा पढ़ना पड़ेगा, स्ट्रेटेजीज पढ़नी पड़ेगी, अप्लाई करना पड़ेगा, फंड लेके आना पड़ेगा, फंड को बांटना पड़ेगा, पांच लाख में से एक लाख को निकालना पड़ेगा, एक लाख में अलग अलग सिनेरियो पर option बाइंग की स्ट्रेटेजीज बनानी पड़ेगी, बाकी बचे चार लाख पे मुझे अलग अलग स्टॉक्स पर, निफ्टी पर, बैंक निफ्टी पर डिफरेंट स्ट्रेटेजीज बना के option की स्ट्रेटेजी बनानी पड़ेगी। एक आध लाख रुपए अगर स्पेयर बच रहा है तो उसको अकाउंट में अलग से बचा के रखना पड़ेगा, कभी फायर फाइट के लिए जरूरत पड़ी तो एडजस्टमेंट्स के लिए डालना पड़ेगा। जैसे ही इतना पता चलता है, जितनी बात मैंने आपको बोली, यहीं से कॉन्फिडेंस जाना शुरू होता है और एक ऐसे लिमिट पे पहुंच जाता है जहां पर निन्यानवे परसेंट लोगों बोलते हैं कि इस मार्केट में नुकसान होता है, ये बेकार मार्केट है, सट्टा बाजार है। वही ये जो टर्म निकल के आते हैं वो यही निकल के आते हैं। इस वाले पॉइंट पर आप बोलते हो कि भैया ये जो है मैं जुआ खेल रहा हूँ, ये तो जुआ है और इससे कुछ नहीं होता, share मार्केट से पैसा नहीं बनता। वो इस वाले सिनेरियो पे निकल के आता है। इसके बाद यहां से जब निन्यानवे परसेंट लोगों ने गाली बकने के बाद या तो बाहर हो जाते हैं या ये बोलते हैं कि नहीं, मैं इस मार्केट से मेरा पैसा रिकवर कर सकता हूं। तो अब जो डिसाइड करते हैं कि मैं मेरा मार्केट से पैसा रिकवर कर सकता हूं, उनका ग्राफ यहां से अब ऐसा चलना शुरू होता है। और ये वाली ग्रोथ मैं बता रहा हूं आपको बहुत स्लो आती है और इस वाले हाई के आसपास जाकर के आप बोलते हो कि हाँ अब जाके मुझे अच्छे से मार्केट आता है, अब मैं कंसिस्टेंट इनकम बना पा रहा हूँ। इस हिसाब से वर्किंग करी जाती है। अब रही बात कि क्या पांच हजार से एक लाख बनता है, तो फिर से वही वाली बात बोलूंगा कि लगभग पागल है जो नौकरी कर रहे हैं, पांच हजार से एक लाख बनता है। अब सुनना कैसे बनता है, एक साल का प्रोसेस है, देखिएगा। आपने आज trading करना शुरू करी, आपका एम होना चाहिए मैं दस हजार पंद्रह हजार से काम कर रहा हूं। अलग अलग लोग हैं यहाँ पर सोचने वाले, ठीक है। जो ये जो ये कैपिटल वाले हैं ना भाई, उनको नहीं सोचना चाहिए कि पांच हजार से एक लाख बनता है। क्यों? क्योंकि ये थोड़ा डिफिकल्ट एस्पेक्ट हो जाता है। आपका यहाँ पे क्या एम होना चाहिए, एक ट्रेड करूंगा दिन का, दो ट्रेड करूंगा, छह सौ रुपये भी आ गया ना तो बढ़िया आ गया भाई, ये बहुत बढ़िया है। अब जिनको ये कम लग रहा है ना, आप जुआ खेल रहे हो, अगर इसके ऊपर की एक्सपेक्टेशन लेके चल रहे हो, आप पंद्रह हजार से एक दिन में पंद्रह हजार कमाने जा रहे हो, तो आप रेगुलर बिजनेस नहीं कर रहे हो, आप जुआ खेल रहे हो। तो हम जुआ खेलने वालों की बात नहीं कर रहे, जो लोगों गलत फहमी में, हम लोगों की गलत फहमी दूर कर रहे हैं। अब आगे क्या प्लान है, मैं क्या बता रहा हूं, पांच हजार से एक लाख बनेगा। कैसे बनेगा इसकी वर्किंग बता रहा हूं। तो एक तो ये लोग कैपिटल वाले हैं, फिर और कौन से लोग कैपिटल वाले हैं, अब एक ये ये कैपिटल वाले हैं, दूसरे कौन से कैपिटल वाले हैं, ये कैपिटल वाले हैं। तो जो इस रेंज की कैपिटल वाले ना, ये शायद तक पांच हजार से एक लाख बनाएंगे। और इन वाले लोगों को क्या करना पड़ेगा, टेस्टिंग करनी पड़ेगी, समझना पड़ेगा, बाइंग को समझना पड़ेगा। जब वो प्रॉपर तरीके से लर्निंग कर लेंगे तो उनको अपने कैपिटल को यहाँ लेके आना पड़ेगा। क्योंकि मैं बता रहा हूँ कि पांच हजार दस हजार से एक लाख टच करने के लिए शायद तक आपको दो साल एक साल से ज्यादा लगे, जब आप सही तरीके से वर्किंग करोगे तो। क्योंकि ऐसा नहीं होगा आप दस हजार पंद्रह हजार डालोगे आपका अकाउंट खाली होगा, फिर आप दस हजार पंद्रह हजार डालोगे आपका अकाउंट खाली होगा। यही गलती हमें नहीं करना है। थोड़ा सा एक बार दस हजार पंद्रह हजार डालने के बाद आपको कम से कम ये अमाउंट डालना है और स्ट्रेटेजीज चलाना है। अब सुनना, अगर आपके पास ये अमाउंट है या ये अमाउंट है, आप क्या करो, यहां से आप शुरू करो रेगुलर इनकम वाली स्ट्रेटेजीज। प्रॉपर स्ट्रेटेजीज होती है, प्रॉपर वर्किंग होती है, जहां पर हम बोलते हैं कि भाई दस दिन में हम सत्तर हजार रुपए लगा के हजार रुपए कमाएंगे, दस दिन में हम पचास हजार रुपए लगा के हजार रुपए कमाएंगे, आयरन कोंडोर से, आयरन फ्लाई से, डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रेटेजीज से। तो जब हम वो स्ट्रेटेजीज बनाते हैं, उनको अप्लाई करते हैं, उनको मैनेज करते हैं, ये फंड धीमा धीमा करके ये फंड पहुंचता है सिक्स्थ मंथ में। अब इस बीच क्या हुआ होगा, आपको किसी महीने आपको आठ हजार आए होंगे, किसी महीने आपको चार हजार आए होंगे। ये ये जो है इसमें बाइंग भी इंक्लूडेड है। जैसे आपने क्या करा, पचास हजार सत्तर हजार की स्ट्रेटेजी बना दी, बाकी के बचे तीस हजार से आप क्या कर रहे हो, बाकी के बचे तीस हजार से आप बाइंग ही कर रहे हो। नियम सेट है, तरीका सेट है, स्ट्रेटेजी सेट है, वर्किंग चल रही है। अब क्या होगा, छह महीने तक में आपने क्या करा, वन लाख से आपने बना दिए वन पॉइंट सेवन, वन पॉइंट फाइव। अब आपको क्या आ गया, कॉन्फिडेंस। जब कॉन्फिडेंस आया ना, आपने बोला सातवें महीने इस वाले महीने के दस हजार रुपए कमाऊंगा ना, मुझे नहीं चाहिए। अच्छा, फिर क्या करेंगे उससे जाकर के, क्योंकि हम इतने समय से निरंतर प्रैक्टिस कर रहे थे, पांच रुपए का दस रुपए का option खरीदेंगे और वो दस रुपए के option पे सपोज हमने हजार क्वांटिटी खरीदी, हमने डाले दस हजार रुपए, पांच रुपए पे हमने डाले दस हजार रुपए, दो हजार क्वांटिटी खरीदी। फिर क्या हुआ, वो पांच रुपए का option एक दिन पहुंचा पंद्रह, भाई बीस हजार रुपए। अब एक दिन में बीस हजार रुपए आए, बुक कर लिए। ऐसा हमने तीन चार बार अगर मार दिया साल भर में, बन गया ना पांच हजार से एक लाख, बन गया दस हजार से एक लाख। तो वो ऐसे बनता है। आप एक साल बाद जाके बोल सकते हो कि हाँ दस हजार से एक लाख ऐसे बनेगा, पर ऐसे सोच करके कि पहले दिन में आऊंगा और ये हलवा है कि बस एक सेकंड के अंदर में और मिलाऊंगा और बस हलवा बन जाएगा, तो ये ये स्थिति पे हो आप अभी इस वाले सिनेरियो से बचो, यहां की तैयारी रखो कि ये पिटाई होगी। अब कुछ लोगों को कब समझ में आती है, जब वो दस लाख का नुकसान कर लेते हैं तब समझ में आती है। कुछ लोगों को एक लाख का नुकसान करके समझ में आती है, और कुछ लोगों को सीखने से समझ में आ जाती है। जो लोग पढ़ के सीख के समझ के इन्वेस्ट करते हैं उनको मात्र दस हजार से लगा करके पंद्रह हजार में समझ में आ जाता है कि हाँ भाई ये ये स्थिति पे हूं मैं, अपने को कहाँ पहुंचना है, फटाफट अपना कॉन्फिडेंस लो किया, इसलिए लर्निंग फेज होता है, ये पूरा लर्निंग फेज होता है। ये जो सिनेरियो होता है लर्निंग का होता है, कोई यहाँ से पढ़ना शुरू करता है, कोई यहाँ से और कोई यहाँ से, और कितने लोगों ने यहाँ के बाद बोलते हैं कि भाई ये अपने बस का नहीं है, तो वो अपने अपने घर निकल लेते हैं। तो इस हिसाब से वर्किंग करके आप समय के साथ में यहाँ पहुंचते हो। ये स्थिति किन लोगों की पता है? म्यूचुअल फंड्स, हेज फंड्स, बड़े बड़े ट्रेडर, जितने भी लोगों को आप देखते हो जो बड़े फंड्स मैनेज करते हैं, जिनकी capital one C R, two C R, twelve C R, fifteen C R के ऊपर के इन्वेस्टमेंट्स मैनेज करते हैं, ये उनकी स्थिति है। तो इस हिसाब से वर्किंग करी जाती है। अब यहाँ पे कौन होंगे? यहाँ पे होंगे अपन जैसे प्लेयर्स जो छोटे फंड्स के साथ काम कर रहे हैं, रेगुलर इनकम जनरेट कर रहे हैं, सत्तर हजार पे दो हजार कमा रहे हैं, सात लाख पे बोल रहे हैं कि हाँ भाई सात लाख रुपए लगाए, पांच लाख रुपए लगाए, महीने का बीस हजार भी आ गया तो अच्छा है, बढ़िया चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये उन सिनेरियो की बात है। तो आई होप आपको ये स्पेशल लर्निंग वीडियो पसंद आई होगी, जिसमें मैंने आपको एक इफेक्ट के बारे में बताया कि आदमी अगर option बायर है या option सेलर या trading करने आता है, उसका पैसा कहाँ जीरो होने की संभावना होती है, कहाँ वो अपने अकाउंट को ब्लो कर लेता है। अगर आपको इस प्रकार के और शानदार लर्निंग कंटेंट से जुड़ना है तो आप इस चैनल को Subscribe करना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक अपना Demat Account नहीं खुलवाया तो डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक प्रोवाइडेड है, आप जाके अपना Demat Account खुलवा सकते हैं। ये मैंने प्रॉपर option की सीरीज चलाई है, अगर आपने शुरू से लगा करके अंत तक की पूरी option की सीरीज देखी है तो मैं बता रहा हूं, आप जाके यूट्यूब पे सर्च कर लेना इस प्रकार की option की सीरीज, जिसमें हमने बेसिक भी पढ़ा, एडवांस भी पढ़ा, सारी option की स्ट्रेटेजीज भी डाली। पहले मैंने option की स्ट्रेटेजीज डाली और फिर मैंने आपको option के बारे में बता दिया कि option क्या होता है, कैसे वर्क करता है। स्केल्पिंग की सीरीज भी पढ़ी है, आप चाहो तो जाके स्केल्पिंग की सीरीज देखो कि कैसे मुझे option पे स्केल्पिंग करके क्या माइंडसेट बनाना है, मेरे असली नेचर में क्या डेवलपमेंट लाना है। इस हिसाब से जो है वर्किंग करी जाती है। अभी आने वाली वीडियो जो है वो और भी खास होने वाली है, क्योंकि अब हम जाने वाले हैं और भी बड़े फेस पर, यानी कि अब हम बात करेंगे किस मार्केट के फेस को कैसे ट्रेड करना है, कब एक लाख की कैपिटल पे से तीस हजार पे बाइंग करना है और कब एक लाख की कैपिटल पे कभी बाइंग करना ही नहीं है, कब सेलिंग का पर्सपेक्टिव बनाना है, इंट्राडे में option की एक्सपायरी को कैसे ट्रेड करना है। रोज रोज मैं देखता हूं कि पंद्रह का option तीस पहुंचता है, दस का option पचास पहुंचता है, तो क्या हम एक बार लेके दस का बीस कर सकते हैं क्या, इसकी बात करेंगे। इसके अलावा हम इसकी बात करेंगे कि अगर हम दो महीने आगे के option शॉर्ट करते हैं, एक महीने आगे के option शॉर्ट करते हैं तो कैसे पैसा बनेगा, क्या सिनेरियो रहेगा। तो ऐसा सब आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट आने वाला है, तो उसके लिए आप बिल्कुल हमारे साथ जुड़ जाएं। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।